आप यकीन नहीं करेंगे कि दुनिया में हर तीसरा इंसान fatty liver disease का मरीज है और अगर आपने समय रहते इसका ध्यान नहीं दिया तो फिर ये condition आपको liver failure की तरफ भी लेके जा सकती है actual में जितना भी आप excess food या excess carbohydrates या excess fat refined processed food आप जब खाते हैं तो उससे आपको बहुत ज़ादा carbohydrate मिलता है तो ये सारा जो excess carbohydrate जब बहुत ज़ादा होने लगता है तो liver इसको अपने अंदर जमा करने लगता है क्योंकि आपको बाकी body के effects को उसको बचा के रखना है और दीरे दीरे फिर आपके liver पे fat जमना शुरू हो जाता है और यही से आपके fatty liver disease की शुरूआत हो जाती है ये grade 1 तो बहुत लोग को मिल जाएगा लेकिन grade 2 और grade 3 जाती जो है liver failure में patient चला जाता है और ये बहुत ही खतरना condition होती है फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है मरीज के लिए यहां आपके लिए ये भी समझना जुरूरी हो जाता है कि आपका liver तितना powerful organ है सबसे एहम काम जो है liver का वो bile juice का production करता है और bile juice जो है आपके wastes वो toxins को आपके शेडरी से बाहर निकालने में मदद करता है और जो bile juice का सबसे एहम रोल है वो fat को digest करता है fat को छोटे-छोटे particles में तोर देता है और जो small intestine है वहां जाके fat के digest होने में मदद करता है liver अच्छा cholesterol भी बनाता है और साथ ही साथ आपके blood से बहुत सारे toxins को absorb करके उनको आपके शरील से बाहर निकालता है जिससे आपका स्वास्थ ठीक से बना रहे या तक के जो protein है उसका synthesis भी liver के अंदर होता है वहां पे blood clotting factors यानि के ऐसे enzymes जो आपके घाओ के भरने में मदद करता है और साथ ही साथ जब आपको चोट लग जाती है तो जादा या अधिक खून बैने से रोकने के लिए ये clotting factors या clotting enzymes जो है वो काम आते हैं इसलिए आपकी body को स्वस्थ बनाए रखने के लिए और इन सारे ज़रुरी functions को ठीक से चलाने के लिए अपने liver को daily repair करने की ज़रुत है और उसको clean out करने की ज़रुत है इसके लिए आपको सिर्फ कुछ चोटी सी चीज़े करनी पड़ेंगी आपको अपनी diet में ऐसी चीज़े डालनी पड़ेंगी जिससे आप अपने liver को protect कर पाएं और अपने liver को daily continuously repair करते रहें उसको clean out करते रहें तो बने रहे हैं मेरे साथ इस वीडियो में हम एक एक करके बात करेंगे कि आपकी diet में वो कौन को सी चीज़े होनी चाहिए जिससे आपका liver function बिल्कुल ठीक से काम करता रहे और आप बहुत सारी बड़ी बिमारियों से बच जाए तो सबसे पहला है लोग कहते हैं आपको fat नहीं खाना आचिक ना खाएंगे तो उनकुसान करेंगे लेकिन मैं आपको कहा रहा हूँ आप fat खाएए लेकिन आप natural और healthy fat खाएए जितने भी natural sources से आपको fat मिलता है जिसे coconut oil हो गया, mustard oil हो गया sunflower oil हो गया या olive oil हो गया यह सारी चीज़े या विन seafood से भी जो आपको fat मिलता है यह अच्छे fat की category में आता है fat खाना आपके लिए क्यों जरूरी है क्योंकि आपका जो sugar खाने की या मीठा खाने की जो इच्छा है उसको कम कर देता है और अगर आप कम carbohydrates लेता है तो आपको मोटापे का और blood sugar का खत्रा काफियत तक कम हो जाता है इसलिए आपको रोजाना एक table spoon natural fat लेना चाहिए या oil लेना चाहिए जो generally आप जो बोजर मनाते हैं खाना पकाते हैं उसमें उतना आपको दिन बर के खाने में इतना fat मिल जाता है बशर्ति वो natural sources से आया हो नमर दो मूली, शल्जम, गाजर, चुकंदर, गोबी, हरी सबजिया इन सब के अंदर एक बहुत ही शानदार एक antioxidant होता है और जो आपके liver के लिए बहुत ही बहुत ही बहतरीन चीज़ है इसके अंदर anti-inflammatory properties पाई जाती है यह आपकी liver की cells को repair करने में बहुत अत्तक मदद करता है और आपके liver के अंदर जो toxins जमा हो जाता है उनको बहार release करने में बहुत ज़ादा मदद करता है तो यह सारी चीज़े आपके भोजन में ज़रूर रहनी चाहिए अपने liver को protect करने के लिए या उसको daily repair करने के लिए नमबर 3 onions ये garlic का इस्तमाल आप जादे से जादा करें क्योंकि onion और garlic जब आप जादा खाते हैं तो liver के अंदर bile juice का जो secretion है या production है वो बढ़ जाता है और जो bile juice का secretion या production बढ़ता है तो एक तो fat आपका बहुत अच्छी से बच जाता है और आपकी जो toxins है वो बहुत जल्दी release हो जाते हैं और ये साथ में आपकी भोजन को भी पचाने में मदद करते हैं जिससे fat का breakdown काफी तेजी से होता है अब अगर fat तेजी से breakdown होता है तो जो carbohydrate है या जो आपकी calories है वो भी तेजी से burn होती है तो आपका मुटापे का खत्रा और liver के उपर जो chicken ये fat जम जाती है वो जमने का खत्रा भी बहुत अच्छी तक कम हो जाता है अगर आप रोजाना एक कप coffee लेते हैं या उनको healthy बनाये रखने में बहुत जादा मदद करता है तो आप coffee का 7 भी कर सकते हैं तो आपका उससे liver काफियत तक स्वास्त रहेगा और नमबर पाच ये हिंदुस्तान के हर घर में हर एक भोजन में इस्तमाल होती है हल्दी हल्दी में बहुत सारी properties पाई जाती है ये antiseptic भी है, ये antibiotic भी है, ये antiviral भी है इसके अंदर digestive properties भी पाई जाती है और ये antioxidant properties भी इसके अंदर बहुत सारी होती है तो हल्दी अगर आप अपने भोजन में इस्तमाल करते हैं तो ये आपके liver को protect करता है और जो लीवर की सेल्स डैमेज हो जाती है उनको रिपेर करने में बहुत जादा मदद करता है नमबर छे अपने खाने में या अपने भोजन में आकर आप सिट्रस फ्रूट्स का इस्तमाल जादे जादे करेंगे जिसे आपके औरेंजेज होगे लेमन होगया आमला होगया जिसमें विटामिन C की मातरा जादा पाई जाती है तो ये भी आपके लीवर के लिए क्लीजिंग एजेंट्स का काम करते हैं और एक तरीके से आपके लीवर में जो गंदगी होती है उसको साफ कर देते हैं दूसरा सिट्रस फूट्स का ज़ादा इस्तमाल करने से जो गॉल ब्लेडर स्टोन्स हैं उनके बनने का खत्रा भी काफियत तक कम हो जाता है। नमर साथ, सी फूट्स अगर आप ज़ादा इस्तमाल करेंगे तो उससे आपको ओमेगा थ्री फैटी एसिट्स मिलेंगे और ओमेगा थ्री फैटी एसिट्स एक तरीके से लीवर का अपना भोजन है। लीवर ठीक से काम नहीं करता है, उनको बार-बार जॉट्स होता है, या उनकी पाचन करिया या डाजिस्ट्रिफ सिस्ट्म ठीक नहीं है विकॉज फूज वीक लीवर। यह दो दवाईया मैं आपको बता रहा हूँ, यह देसी दवाईया है, आयरवेदिक युनानी कास होती है, एक होता है मको और एक होता कासनी, इनके अर्क जो है, वो मार्केट में मिल जाएंगे, बड़ी आसानी से मिल जाते हैं, आपके नियरवाई मेडिकल स्टोर पर यह मिल जाएंगे, अर्क मको और कासनी, दोनों का 20-20 ml इच, सुबाश शाम अगर आप लगातार मह मनोरंजन होता है, बट यहाँ पर आपको मनोरंजन नहीं मिलेगा, बट हाँ, आपको हैल्थ जरूर मिलेगी, तो अगर आप कोई बात अच्छी लगी हो, तो इस यूडियो को लाइक कर लें, शेर कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और बैल लिकन का बटन भी दवाल है, तो इस तरह की वीडियो आपको समय पर बिलके रहें, थैंक यू